Hello guys, welcome back to the channel Meenu 21। I hope आप लोग अच्छे होंगे। गाइस ये जो आप देख रहे हैं, मैं ना नहा के आई हूँ, ये नवरात्रि डे वन का है और ये मैंने डाला था, लेकिन मैं इसीलिए फिर से डाल दी कि आप लोग रिलेट कर सकें। उस दिन मैंने बहुत ज़्यादा vlog नहीं बनाया था, मतलब वीडियो नहीं शूट की थी, क्योंकि पहला दिन ना बहुत ज़्यादा देवी माँ की स्थापना करनी होती है और बहुत काम करने होते हैं पूजा से रिलेटेड, इसीलिए मैं उसमें नहीं कर पाई थी। तो यहाँ पे मैं तैयार हो रही हूँ, नेल पेंट वगैरह लगा रही हूँ। और क्योंकि जैसे हम लोग उस दिन बाल वाल धुल के सब करते हैं, क्योंकि फिर उसके बाद ना हमारे यहाँ जैसे पहला है, हम लोग कुछ भी खाए हैं, लहसुन प्याज कुछ भी खाए हैं, तो सब कुछ मैंने चूड़ियाँ वगैरह सब मैंने बदली थी और नेल पेंट वगैरह रिमूव करके नया लगाई थी, आलता वालता जो भी आप कर सकते हैं श्रृंगार का चीज़ें वो सब मैंने किया। और फिर मैं रेडी हो गई पूजा करने के लिए। यहाँ पे गाइस ना मैं इसी टेब, टेबल जो है हमारा, इसी पे मैं कलश रखूँगी और देवी माँ की मूर्ति वगैरह सब मैं इसी पे करूँगी। तो इसी पे मैंने पहले ग्रीन कपड़ा और फिर रेड कपड़ा है मेरे पास, मैं पूजा में यही यूज़ में लाती हूँ, तो वो मैं बिछा ले रही हूँ क्योंकि लाल कपड़ा माँ के लिए सही अच्छा होता है, तो वही मैं बिछा रही हूँ और इसके ऊपर ही रखूँगी। और इसके ऊपर ना इसी रैक में ऊपर मेरे बाकी भगवान जी लोग भी हैं, तो दोनों पूजा साथ में हो जाएगी। और आ जैसे मैं बहुत ज़्यादा तो प्रो नहीं हूँ कि मुझे क्या करना है, लेकिन हाँ देखकर जितना भी मैंने सीखा है अपनी तरफ से कोशिश करती हूँ कि वो ही मैं करूँ और कोई भूल चूक ना हो। और ये गणेश जी की अलग से मेरे पास कोई प्रतिमा नहीं है, तो मैं जो शिव परिवार है ना उसी को सामने रख दी हूँ, क्योंकि सबसे पहले तो गणेश भगवान की पूजा होती है, तो वो मैं रख दी हूँ और सबके मैं वस्त्र बदल रही हूँ। मैं जो भी चीज़ें जैसे पूजा से संबंधित कुछ भी चीज़ें जो भी मैं लाई थी ना, सब मैं यहीं पे एक जगह रखी थी कि जैसे इधर उधर रखा जाता है ना तो फिर पूजा करते टाइम खोजना पड़ता। और फूल अभी मेरा बेटा ला के मुझे दिया, क्योंकि बोलते हैं ना नहाने के बाद फूल नहीं तोड़ा जाता है, तो मैं इसीलिए श्रवण से बोली तो फूल ला के दिया। यहाँ मैं अष्टदल कमल बना रही हूँ, मतलब जितना मैंने देखा है सीखा है वो मैं कर रही हूँ, और भूल चूक तो भगवान माफ़ कर ही देते हैं।
और इस तरह से मैं कलश रखने के लिए ये अष्टदल कमल और उसके ऊपर स्वास्तिक बना रही हूँ रोली से। और फिर उसके बाद मैं कलश इस पे रखूँगी और जो भी कलश में जैसे हल्दी की गांठ, सिक्का, ये सुपारी, ये सब रखते हैं वो मैंने डाल दिया है। और मिट्टी भी मैं ले आई थी अपने क्यारी से ही। और जो भी चीज़ें मतलब सब कुछ मेरा यहीं पे है तो बहुत ज़्यादा भाग दौड़ नहीं करना है, सब कुछ एक जगह मिल जाता है। और पूजा की जब भी तैयारियां करनी हो ना, जो भी आपको सामान याद आए ना वो आप वहीं रख दीजिए, तो इस तरह से सही रहता है। और ये देखिए पूजा करने के बाद का मैंने डाला, शाम को जब मैं प्रसाद उठा ली थी ना तब का है ये फ़ोटो। तो एक भगवान जी को चढ़ाया था और एक प्रसाद मैंने उठा लिया था, तब का है ये। और ये देखिए ये नेक्स्ट डे, Day2 का है, जब मैं ये दूसरी साड़ी पहनी थी, आप लोग देख रहे होंगे। फिर मैं आसनी पे बैठ के सारे बर्तन है ना मैंने वॉश करके इसी बास्केट में रख देती हूँ कि एक जगह सब मिल जाएगा। और जब सब लोग स्कूल चले गए, ऑफिस चले गए, तब मैं पूजा करने बैठती हूँ, क्योंकि एक बार बैठ जाइए ना तो बीच में उठना नहीं होता है, तो फिर पाठ भी करने होते हैं। तो इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि सब काम मैं निपटा कर आराम से बैठ कर और मतलब जब भी पूजा करूँ और पाठ जैसे दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं ना, तो उस तरह से मैं करूँ। तो पूजा में ना गाइस मैं जैसे दुर्गा चालीसा पढ़ती हूँ और एक सहस्त्र नामावली है, दुर्गा माता के हज़ार नाम है, वो मैं पढ़ती हूँ और दुर्गा सप्तशती का मैं पाठ करती हूँ। तो यही तीन चीज़ें मैं करती हूँ। और बाकी मंत्र जो हैं गणेश भगवान के, शंकर भगवान के, माता देवी लोगों के, वो सब मैं करती हूँ। तो यही सब चीज़ें मैं करती हूँ। और अध्याय भी मैं एक दिन में तो सारे तेरह नहीं कर रही हूँ, मैं सात दिनों में पूरा तेरह अध्याय करती हूँ। और जैसे बोलते हैं ना कि अगर आप एक साथ नहीं कर पाते हैं तो कवच कर अर्गला और कीलक मंत्र रोज़ मैं करती हूँ और अध्याय मैं थोड़े-थोड़े बांट कर करती हूँ। जैसे जिनका उनका जो मतलब रूट होता है ना कि ऐसे पहले दिन दो करते हैं, दूसरे दिन ऐसे करके उस हिसाब से मैं कर लेती हूँ।
और ये है मेरा पूजा का विधि। और फिर पूजा करने के बाद मैं कोशिश करती हूँ ना कि पूजा कर मतलब करके ही मैं उठूँ और शाम को भी मैं अगर फिर से अध्याय करना होता है तो फिर से कवच, अर्गला और कीलक मंत्र ये सब करके ही अध्याय शुरू करती हूँ। तो ये मेरा नियम है, हो सके आपके यहाँ कुछ अलग तरीके से किया जाता होगा, सबका अपना अपना तरीका है।
Hello guys, welcome back to my vlog Meenu 21। और ये है मेरा Day2 लुक नवरात्रि का। अभी मैं पूजा करके उठ रही हूँ गाइस, और अब चल रही हूँ मैं लंच मतलब लंच बनाने सबका। और ये देखिए मेरी पूजा हो गई है। गाइस मेरा तो 9 दिन का उपवास है, तो मैं कुछ भी खा लूँगी, पहले लोगों के लिए लंच बना लूँ। मेरे हस्बैंड भी 1 बजे आ जाएंगे और बच्चे 2 बजे आ जाएंगे, तो मैं तो अभी केला खा लूँगी व्रत करके। व्रत है मेरा तो देखती हूँ, क्योंकि गैस तो एक ही है, तो फिर उसको पोंछना वोछना बहुत टाइम टेकिंग हो जाएगा। सबका बना लूँगी तो देखती हूँ साबूदाना या कुछ बना लूँगी या फिर केला दूध ही खा लूँगी। और अब चलिए चलते हैं, पहले मैं चेंज करूँगी क्योंकि इसी साड़ी पे ना मैं शाम की भी पूजा करूँगी, तो फिर ये जूठा ना हो जाए, इसीलिए मैं इसको चेंज कर दूँगी और कोई सूट डालूंगी। वैसे मैंने इस बार सोचा है कि मैं 9 दिन साड़ी पहनूंगी और सेकेंड डे क्योंकि डार्क ब्लू पहनते हैं तो इसलिए मैंने आज ये डार्क ब्लू साड़ी डाली है। और आप लोग भी बताइएगा कि आप लोग भी डे वाइज चेंज कर रहे हैं क्या। अब मैं आ गई यहाँ, पहले फटाफट चेंज करके किचन में चलते हैं। Guys welcome back to the channel. तो गाइस ये देखिए मेरी sabudanakhichdi बन के रेडी हो गई है और मैं जा रही हूँ खाने, क्योंकि मैं बस शाम को नमक खाती हूँ, तो जा रही हूँ मैं खाने। ये देखिए गाइस, ये है sabudanakhichdi, पहली बार मैं बनाई हूँ, देखते हैं कैसी बनती बनी है, टेस्ट करके फिर आप लोगों को मैं बताऊंगी।